कितना आपने प्रयास से सीखा है और कितना आपने मात्र यह उम्मीद की है कि किसी वेबसाइट से, किसी पीडीएफ से, किसी क्लासरूम से, किसी वीडियो से कोई और बता रहा है और आपने केवल उसे दर्ज कर लिया है। ये दर्ज करना डेड वर्ड्स है। मुझे याद है कि हमारे समय में ऐसे बाबा लोग तैयारी कर रहे होते थे जिन्हें पेज, कॉमा, फुल स्टॉप तक याद थे एनसीईआरटी। खुद को खाली स्लेट, खुद को कोरा मर्तबान, खुद को खाली बर्तन मानना बंद कीजिए। यही नए समय की स्ट्रेटेजीज है। आखिर सीमा है कि आप कितनी किताबें पढ़ सकते हैं, समय की सीमा है, आपकी मानवीय सीमाएं हैं जिनके चलते आप लिमिटेड सोर्सेज तक जा सकते हैं। नमस्ते दोस्तों, please sit down में आपका स्वागत है। मुझे उम्मीद है कि आप लोग please sit down चैनल पर आ रहे कंटेंट को पसंद कर रहे हैं। अगर आप लोगों ने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आपसे अनुरोध है कि चैनल को सब्सक्राइब करें और नोटिफिकेशंस के लिए भी बेल आइकन दबा लें ताकि आप लोगों तक सूचना समय से पहुंच सके। आज हम लोग एक बहुत इंटरेस्टिंग एरिया पर बात करने वाले हैं। इसका संबंध हम लोगों की पीढ़ी जिस समय प्रतियोगी परीक्षाओं की तैयारी करती थी की तुलना आजकल की पीढ़ी जब इसे तैयार करने के लिए बैठती है तो उन दोनों की तैयारी में क्या प्रमुख अंतर आ गया है, इसे लेकर हम लोग आज चर्चा करेंगे। ये इसलिए भी जरूरी है क्योंकि अलग-अलग परिसरों में, अलग-अलग कैंपसेस में पिछले कुछ समय से मैं जा रहा हूं और वहां लगातार एक सवाल विद्यार्थी पूछ रहे हैं, वह यह है कि सर पिछले कुछ सालों से प्रिलिमिनरी एग्जामिनेशन के पैटर्न बदले हैं और ऐसे सवाल अब पूछे जा रहे हैं जो कि जिस तरीके से पहले हम लोग केवल एनसीईआरटी अच्छे से याद करके चले जाते थे, कुछ फैक्चुअल चीजों को कुछ चार किताबों से तैयार करके चले जाते थे, उससे अब काम नहीं चल रहा है। क्या किया जाए कि हम ये जो नई चुनौतियां नए तरीके की प्रतियोगी परीक्षाओं और सामान्यतः जीवन में भी आई हैं, उनसे कैसे हैंडल किया जाए, अंतर क्या है? दरअसल हम ये समझने की कोशिश करने वाले हैं आज के इस वीडियो में कि ये ये जो सीखना है, ये जो लर्निंग है, ये पहले और अब में क्या अंतर आया है, वे कौन सा तरीका है जिससे अब आपको तैयार करना पड़ेगा ताकि आप इन प्रतियोगी परीक्षाओं की चुनौतियों को दूर कर सकें। दरअसल जिसे हम सीखना कहते हैं, लर्निंग कहते हैं, उसके विभिन्न रूप होते हैं। आज विद्यार्थियों के पास चुनौती यह है कि वे जो सीख रहे हैं उसका रिटेंशन कम है और वे जो सीख रहे हैं वह सभी लोग जो सीख रहे हैं उस जैसा है। और इस कारण जो डिफरेंशिएटिंग फैक्टर था, एक विद्यार्थी जो कि गंभीर विद्यार्थी है और एक विद्यार्थी जो कि साधारणतः सामान्य तैयारी से आया विद्यार्थी है, इन दोनों के बीच जो अंतर था, अंतर है, उसे कैसे मुखर बनाया जाए ताकि यदि आप मेहनत करके इस परीक्षा को दे रहे हैं या किसी भी परीक्षा को दे रहे हैं तो आपके चयन की संभावनाएं बढ़ें। मुख्यतः हम बात करने वाले हैं learning में Active Learning को लेकर। पिछले दिनों एक video में हम लोगों ने इस पर चर्चा की थी और बताया था कि डिस्ट्रैक्शंस जो हैं उनमें से एक डिस्ट्रैक्शन यह भी है कि हम सभी लोग एक तरह की तैयारी के तंत्र में हैं, सभी लोग एक ही तरह की कोचिंग्स में जा रहे हैं, ऑनलाइन या ऑफलाइन, और एक ही तरह की किताबों को पढ़ रहे हैं। तो कैसे अंतर हो एक विद्यार्थी का दूसरे विद्यार्थी से? अगर बहुत अतीत में जाएं, मिथकीय कथाओं में जाएं, तो आपको एकलव्य याद आएगा। याद कीजिए कि एकलव्य बावजूद इसके कि उनके गुरु उनके साथ नहीं है, केवल एक प्रतिमा लगा रखी है, उसके बावजूद एक अपनी विद्या को लेकर बहुत एक्टिवली सीखते हैं और उनके पास वह ज्ञान हासिल होता है, वह कौशल हासिल होता है जिसकी उन्हें जरूरत थी। ये इतना अधिक होता है कि बाद में उनके गुरु जब पहुंचते हैं तो बाकायदा मिथकीय जो कथा है वह यह है कि उनसे अंगूठा ले लिया जाता है। ये जो एकलव्य का तरीका है सीखने का, वह Active Learning है। प्लीज इस बात को समझिए कि आप एक कोचिंग में या एक कॉलेज के क्लासरूम में या किसी भी सीखने वाली जगह पर बैठे हैं या ऑनलाइन सीख रहे हैं, तो आप में और उस खाली कुर्सी में जो आपके साथ बैठी है, इन दोनों के सीखने में कोई ना कोई अंतर अवश्य होगा। क्या तरीका है, क्या वजह है कि कुर्सी नहीं सीख पा रही है, एक निर्जीव चीज नहीं सीख पा रही है और आप कुछ सीख पा रहे हैं? इस सीखने को सजीव सीखना, Active Learning, सक्रिय अधिगम कहा जाता है। आपको यह समझना पड़ेगा कि यदि आप भी ठीक वैसे ही सीख रहे हैं जैसे कि कुर्सी सीख रही है, तो यह निर्जीव सीखना है। आप बैठे हैं और आपके सामने शिक्षक या कोई वीडियो या फिर कोई कोचिंग सेंटर के में चल रही एक्टिविटी स्क्रीन पर या वास्तव में किसी शिक्षक के द्वारा आपको कुछ बताया जा रहा है और आप उसे सुने जा रहे हैं, सुने जा रहे हैं और सुने जा रहे हैं। यह कक्षा दो घंटे की है, यह कक्षा चार घंटे की है, यह कक्षा तीन घंटे की है। क्या आपकी learning वास्तव में हो भी रही है या आपको यह केवल अनुमान हो रहा है, गलतफहमी हो रही है कि आप सीख रहे हैं?
कैसे अंतर करेंगे Active Learning का पैसिव लर्निंग से? इसे महत्वपूर्ण तरीके से सीखना है, क्योंकि केवल Active Learning रिटेन होती है, केवल Active Learning अप्लाई होती है, केवल Active Learning क्रिटिकल Analysis में जाती है, केवल Active Learning ही आपको वह क्षमता देती है कि आप उन प्रश्नों को हैंडल कर सकें जो प्रश्न आजकल के प्रीलिम्स में पूछे जा रहे हैं। क्योंकि आप न तो अब केवल एलिमिनेशन से किसी सही सवाल अर्थ तक पहुंच सकते हैं, ना ही केवल याद करे हुए को उथला कर देने से आप उनके सही उत्तरों तक पहुंच सकते हैं। अब आपको उनको आत्मसात करना पड़ता है, उनको Critical Thinking और Analysis में लाना पड़ता है, उन कॉन्सेप्ट्स को अप्लाई करना पड़ता है, और इसके लिए जरूरी है Active Learning. पैसिव लर्निंग से यह नहीं होने वाला है। पैसिव लर्निंग का मतलब है आप बैठे हैं, सामने कंटेंट डिलीवर हो रहा है, आप एक आध नोट्स ले ले रहे हैं और यह उम्मीद कर रहे हैं कि जरूरत पड़ने पर आप इस सुने हुए कॉन्सेप्ट को अप्लाई कर पाएंगे और उस अप्लाई के एप्लीकेशन के आधार पर सही उत्तर तक पहुंच पाएंगे। ऐसा नहीं हो पाएगा। ऐसा होने के लिए आपको एक्टिवली लर्न करना पड़ेगा। एक्टिवली लर्न किया कैसे जाता है? सबसे पहले तो महत्वपूर्ण चीज है कि आपको पैसिव तरीके से सुनने की बजाय लर्नर को लर्निंग प्रोसेस में एक्टिवली involve होना पड़ता है, discussions में, problem-solving में, case studies में, या जरूरत पड़ने पर वास्तव में किसी गतिविधि को करने में। और यह वह सीमा है जो शायद 500-800 की क्लास में आप ना कर पाते हो, लेकिन आपको समझना पड़ेगा कि जब आप इन गतिविधियों में शामिल होते हैं, क्लास के बाद उस विषय पर चर्चा में शामिल होते हैं, उस विषय या कॉन्सेप्ट पर आधारित problem-solving में शामिल होते हैं, या उससे जुड़े हुए case studies पर ध्यान दे, देते हैं कि यदि आपको एक संकल्पना बता, बता दी गई है, मान लीजिए आपको बताया गया कि आ, किसी पॉलिटी के अंदर किसी सिटीजनशिप को लेकर कोई प्रावधान है, आप उस प्रावधान में अब तक क्या केस हुए हैं, जब उन पर विचार करना शुरू करते हैं, ए बी सी तीन केसेस को देखते हैं, तब आपको, आपको यह लर्निंग आपके अंदर आत्मसात होती है। इस वजह से Student Engagement बहुत जरूरी चीज है Active Learning का। इसलिए अगर आप सीखना चाहते हैं तो केवल याद करने को, याद कर लेने को लर्निंग न माने, उसे अपनी गतिविधियों में शामिल करें। दूसरी महत्वपूर्ण चीज है Critical Thinking और विश्लेषण। आलोचनात्मक दृष्टि से जब तक आप कॉन्सेप्ट पर विचार नहीं करेंगे तब तक वह केवल याद करना या रट्टा भर रह जाएगा। और यकीन कीजिए, रट्टों से सफलता पाने के दिन अब दूर हुए।
रट्टों से दरअसल कभी सफलता नहीं मिलती थी, लेकिन पहले यह अवसर जरूर था कि आप एकाध कदम चल सकते थे। आप, मुझे याद है कि हमारे समय में ऐसे बाबा लोग तैयारी कर रहे होते थे जिन्हें पेज, कॉमा, फुल स्टॉप तक याद थे एनसीईआरटी के। उनमें से कुछ सफल भी हुए होंगे, लेकिन अब यह प्रीलिम्स भी क्रॉस करने के लिए पर्याप्त नहीं अगर आप सिविल सर्विसेज की बात करें। लेकिन सामान्यतः भी, भी जीवन में आपको Critical Thinking और Analysis की जरूरत पड़ती है, यह आपको ध्यान रखना पड़ेगा। और इसके बाद हम आगे की तरफ चलते हैं और देखते हैं कि इस, इन, इनके जो एप्लीकेशंस हैं, इनको जो लागू करना है, उसे आप कैसे आ, अपनी आ, सीखने की आदतों में शामिल कर सकते हैं। प्लीज इस बात को समझिए कि यदि आप चीजों को सीखना चाहते हैं तो आपको रियल वर्ल्ड प्रॉब्लम्स के साथ उसे जोड़ना पड़ेगा। इसी को हम लोग एप्लीकेशन कहते हैं। अब वह महत्वपूर्ण बात जिसे मैंने एक के बाद एक अलग परिसरों में कहा है, कैंपसेस में दोहराया है, अलग-अलग वीडियोस में पहले भी कहा है, लेकिन इस समय यह बहुत बात कही जानी, दोहराई जानी बहुत जरूरी है। सीखना एकाकी क्रिया नहीं है। कमरे में बंद हो जाना और उसके बाद 12 घंटे, 15 घंटे, 16 घंटे तक एक ही किताब को बार-बार दोहराना, यह आपको यह गलतफहमी तो दे सकता है कि आपने बहुत मेहनत की है, आप बहुत अच्छे से पढ़े हैं, लेकिन यह दरअसल आपकी रिटेंशन, यानी कि जो आपको याद रहा और जो आपने सीखा, उसमें कोई खास भूमिका नहीं अदा करता, क्योंकि वो एकाकी तरीके से सीखने के दिन अब दूर। कुछ कॉन्सेप्ट्स में थोड़े बहुत कम इस्तेमाल हो सकता है, लेकिन सामान्यतः जिस तरह की अपेक्षाएं अब आपके सीखने की हैं, वह सीखना एकाकी नहीं है, वो कोलैबोरेटिव है। उसमें आपको अन्य सीखने वालों के साथ सहयोग करना, शेयर करना, अपना पर्सपेक्टिव देना, उनका पर्सपेक्टिव लेना, समूह में सीखना और कुल मिलाकर सीखने की प्रक्रिया के कलेक्टिव नेचर को, कोलैबोरेटिव नेचर को समझना बहुत जरूरी है। आपने कितनी भी तैयारी क्यों ना की हो, आखिर सीमा है कि आप कितनी किताबें पढ़ सकते हैं। समय की सीमा है, आपकी मानवीय सीमाएं हैं जिनके चलते आप लिमिटेड सोर्सेस तक जा सकते हैं, और सोर्सेस इनका विस्फोट हुआ है। अब वह चार किताबें भर तो है नहीं, अब तो सैकड़ों वीडियो उपलब्ध हैं, अलग-अलग लोग वीडियो बना रहे हैं, मुफ्त के वीडियो उपलब्ध हैं, पेड वीडियोस उपलब्ध हैं, बहुत बड़े पैमाने पर सामग्री उपलब्ध है। इतनी सामग्री को आत्मसात कर सकना किसी एक व्यक्ति के लिए संभव ही नहीं, शायद जरूरत भी नहीं है। लेकिन अलग-अलग सामग्री से आने वाले पर्सपेक्टिव के आधार पर कोई राय बनाना, उसके आधार पर अपनी समझ बनाना, कॉन्सेप्ट को आत्मसात करना जरूरी है।
इसलिए अब आपको किस तरफ जाना पड़ेगा? कोलैबोरेटिव लर्निंग की तरफ जाना पड़ेगा। और कोलैबोरेटिव लर्निंग Active Learning होती है। सिर्फ सुनना नहीं है, बोलना भी है। सिर्फ बोलना नहीं है, दूसरों की राय, दो भिन्न भिन्न लोगों की राय सुनना और उनके, उनके सिंथेसिस से एक तीसरी राय तक पहुंचना जरूरी है। जो दिक्कत आ रही है वह यह है कि हम लोगों की यह ट्रेनिंग, हमारे विद्यार्थियों का यह प्रशिक्षण नहीं रहा। हमारे विद्यार्थियों को एक पुराने शिक्षण अधिगम प्रक्रिया के तहत खाली जार की तरह, कोरी स्लेट की तरह समझा गया। स्कूल में माना गया कि सामने बैठा हुआ विद्यार्थी जो सीखने वाला है वो कोई खाली जार है और शिक्षक कोई बड़ा जार है जो भरा हुआ है, उसमें से कुछ ज्ञान निकाला और छोटे ज्ञान जार के अंदर उड़ेल दिया और ज्ञान वहां पहुंच गया। अधिगम का यह जो तरीका है, सीखने की यह जो समझ है, अब पुरानी हो गई। इस तरीके से दरअसल कोई कभी सीखता ही नहीं था, सीखने के भ्रम में रहता था। जो थोड़ा बहुत परीक्षा तक याद रह जाता था उसके आधार पर परीक्षाएं दे दी जाती थी। जो ज्यादा याद कर लेता था उसके ज्यादा अंक आ जाते थे। याद करना सीखना नहीं था। अब हम उस समय में हैं जहां कोलैबोरेटिव लर्निंग बहुत इंपॉर्टेंट है, जो आपको रियल वर्ल्ड से जोड़ती है। इसीलिए आप पाएंगे कि जो हायर लर्निंग स्टेजेस हैं, जैसे मान लीजिए एमबीए करते हैं लोग, पीएचडी करते हैं लोग, वहां पर जाने के बाद इस बात से कोई फर्क नहीं पड़ता कि आपको क्या याद रहा क्या याद नहीं रहा। जो महत्वपूर्ण है वो ये है कि आपने case studies देखी कि नहीं, जो महत्वपूर्ण है कि आपने ग्रुप discussions कैसे किए, जो महत्वपूर्ण है वो ऐसे कि आपने जो इंटरनल सेमिनार्स थे उसमें टर्म पेपर्स कैसे दिए। और यही पद्धति जिसमें रिसर्च शामिल होती है, अब आपको परीक्षाओं की तैयारी में भी शामिल करने की जरूरत है। इन सब में शिक्षक की क्या भूमिका होगी, आपकी कोचिंग की क्या भूमिका होगी, जो ऑनलाइन तरीके से आप सीख रहे हैं मेंटोर्स, उनकी क्या भूमिका होगी। आपको समझना पड़ेगा कि यहां भूमिका फैसिलिटेटर की है, गाइड की है, मेंटोर की है, मोटिवेटर की है, एनकरेज करने वाले की है, ज्ञान के बड़े जार की नहीं है। आपके शिक्षक आपसे बहुत ज्यादा जानने वाले कोई भरे हुए मर्तबान हैं और आप कोई खाली मर्तबान हैं। इस भरे मर्तबान से निकालकर कुछ सामग्री आपके में डाल देनी है, यह अब शिक्षक की भूमिका नहीं है। शिक्षक आपको फैसिलिटेट करने वाला व्यक्ति हो रहा है। अगर आप ऐसा नहीं कर रहे तो आपकी लर्निंग कैसी हो रही है? पैसिव लर्निंग हो रही है। पैसिव लर्निंग में रिटेंशन कम है, पैसिव लर्निंग में एप्लीकेशन कम है, पैसिव लर्निंग में वास्तव में जो लर्निंग है वो कम है। इसलिए जब नए किस्म के सवाल आपके सामने आ रहे हैं प्रीलिम्स में मसलन, तब आपको लग रहा है कि यार पढ़ा तो था ये टॉपिक, और कोई दूसरा व्यक्ति इस टॉपिक पर उत्तर दे भी पा रहा है, मैं ऐसा क्यों नहीं कर पा रहा? आपको समझना पड़ेगा, एक ही क्लासरूम में एक ही शिक्षक से एक ही तरह की सामग्री से सीखते हुए भी कैसे अलग-अलग लोगों की लर्निंग आउटकम्स अलग-अलग है, जिसकी वजह से उनकी सफलता की संभावनाएं अलग-अलग है। एंड फाइनली, अंतिम बिंदु, अपने सीखने पर ही नहीं, सीखने की प्रक्रिया पर भी विचार कीजिए। केवल सिलेबस पर विचार मत कीजिए। रोजाना कोई थोड़ा सा समय इस बात पर भी रखिए कि आप ये सीखें कि आपने किस प्रक्रिया से सीखने की कोशिश की है। क्या इससे बेहतर तरीके से सीखा जा सकता था? इस सीखने में आपका एक्टिव होना कितना शामिल था, कितना आपने प्रयास से सीखा है और कितना आपने मात्र यह उम्मीद की है कि किसी वेबसाइट से, किसी पीडीएफ से, किसी क्लासरूम से, किसी वीडियो से कोई और बता रहा है और आपने केवल उसे दर्ज कर लिया है। ये दर्ज करना डेड वर्ड्स हैं, ये बिल्कुल निर्जीव शब्द है, ये आप में किसी भी किस्म का उद्बोधन नहीं करेंगे। इसलिए मेरा आपसे आग्रह है कि लगातार अपने सीखने का फीडबैक स्वयं को दीजिए, उस पर रिफ्लेक्शंस कीजिए, उस पर पुनर्विचार कीजिए और सोचिए कि क्या इसे और बेहतर तरीके से और दक्षता के साथ कुछ कम समय में पूरा किया जा सकता था। अगर आप ऐसा करेंगे तो आप पाएंगे कि आप दरअसल Active Learning की तरफ बढ़ रहे हैं। खुद को खाली स्लेट, खुद को कोरा मर्तबान, खुद को, अ, खाली बर्तन मानना बंद कीजिए। यही नए समय की स्ट्रेटेजीज है, यही दरअसल लर्निंग 2.0 है, यही दरअसल UPSC 2.0 ki learning है। Thank you.